प्रश्न एक का पहला, नीचे के चित्र के संदर्भ में दो रेखाखंड, चार किरणों और चार बिंदुओं के नाम लिखिए। तो ए में कह रहा है दो रेखाखंड, तो इसमें देखिए तो रेखाखंड की निश्चित लंबाई होती है, तो कोई भी नाम लिख देंगे। देखिए जैसे ओ आर यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, तो ए का उत्तर हो जाएगा ओ आर ओ क्यू। तो ओ से आर एक निश्चित दूरी है और ओ से क्यू, आप ए बी भी लिख सकते हैं, ओ पी भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो बस दो रेखाखंड लिखना है तो कोई भी लिख देंगे, बस दो बिंदु। तो तो इसका उत्तर हो जाएगा ओ आर ओ क्यू, ठीक है। ए बी भी लिख सकते हैं, ओ पी भी लिख सकते हैं, तो कोई भी दो रेखाखंड यहाँ पे लिख देना है। बी में कह रहा है चार किरणों, चार किरण को लिखना है, तो बी का उत्तर हो जाएगा, देखिए हम इधर लिख देते हैं, बी में हो जाएगा ओ पी, देखिए ओ पी, बस तीर का निशान दे देंगे, ओ पी यानी ये बढ़ता जा रहा है तीर, देखिए किरण यानी एक दिशा में बढ़ता जाता है अनंत तक, तो ओ पी हो गया, comma O Q comma O A या ओ बी लिख सकते हैं, तो ओ ए या ओ बी कुछ भी लिख सकते हैं, तो ओ बी लिख देंगे, तीर का निशान दे देंगे ऊपर में, उसके बाद ओ आर, तो ये हो गया चार किरण। तो किरण किसी भी एक दिशा में अनंत तक बढ़ता जाता है, ठीक है। सी में कह रहा है चार बिंदुओं के नाम लिखिए, तो सी का उत्तर हम यहाँ पे दे देंगे चार बिंदुओं, तो कोई भी देखिए ए बी जो भी बिंदु है उसको नाम ले नाम दे देंगे, आर क्यू, ठीक है। तो A B R Q P भी दे सकते हैं, तो चार ही बिंदु है, तो बस चार बिंदुओं का नाम लिख देंगे। दूसरा, निम्नलिखित को स्पष्ट करें। पहला में सरल वक्र, दूसरा में बहुभुज के आसान आसन्न शीर्ष, बहुभुज का आसन्न शीर्ष। तो प्रश्न पहला का दूसरा का ए सरल वक्र, सरल वक्र।
तो सरल वक्र क्या होता है? तो सरल वक्र होता है यदि कोई रेखा, यदि कोई रेखा स्वयं को स्वयं को प्रतिच्छेद स्वयं को प्रतिच्छेद ना करे, तो यदि कोई रेखा स्वयं को प्रतिच्छेद ना करे तो उसे सरल वक्र। तो उसे सरल वक्र कहा जाता है। यानी कोई रेखा स्वयं को प्रतिच्छेद ना करे, जैसे देखिए कोई भी लाइन, कोई भी रेखा बना देते हैं तो ये सरल वक्र हो गया, ठीक है। स्वयं को प्रतिच्छेद नहीं करे, जैसे देखिए कुछ भी बना देंगे बस स्वयं को प्रतिच्छेद स्वयं को प्रतिच्छेद ना करे, जैसे हो गया कुछ भी, ठीक है। तो ये सब क्या है, सरल वक्र है, तो बस प्रतिच्छेद नहीं करे। जैसे जैसे देखिए मान लीजिए ये देखिए ये सरल वक्र नहीं है क्योंकि यहाँ पे प्रतिच्छेद कर रहा है अपने आप को ही, तो ये सरल वक्र नहीं है, ठीक है। तो ये सरल वक्र है, ये भी सरल वक्र है और ये भी सरल वक्र है। तो सरल वक्र क्या होता है ये अब अब हम समझ चुके हैं। अब है बी में बहुभुज का आसन्न शीर्ष, तो बी बहुभुज का आसन्न शीर्ष, तो आसन्न शीर्ष क्या होता है? तो आसन्न शीर्ष किसको कहते हैं? तो देखिए बहुभुज बहुभुज के एक बहुभुज के एक ही भुजा के दो बहुभुज के एक ही भुजा के दो अंत बिंदुओं दो अंत बिंदुओं को आसन्न शीर्ष कहा जाता है। तो बहुभुज के एक ही भुजा के दो अंत बिंदुओं को आसन्न शीर्ष कहा जाता है। जैसे मान लीजिए कोई बहुभुज बता बनाते हैं यहाँ पे, तो ये देखिए कोई बहुभुज है, इसका नाम देते हैं A B C D E F, ये बहुभुज है। इसका कितना भुजा है? एक दो तीन चार पाँच छः भुजा है, ठीक है। तो एक ही भुजा के दो अंत बिंदु, जैसे देखिए ए हो गया बी हो गया, तो ए बी क्या है? एक भुजा है, तो ए बी क्या है? आसन्न शीर्ष। तो लिखेंगे ए और बी दो आसन्न शीर्ष हैं। तो एक ही भुजा के दो अंत बिंदुओं को, जैसे इसमें देखिए सी डी में सी और डी हो जाएगा आसन्न शीर्ष, एक ही भुजा, कोई भी भुजा का जो अंत बिंदु होगा, जैसे इसमें एफ और ई, तो ये नहीं होगा, एफ और डी नहीं होगा आसन्न शीर्ष, क्योंकि एक ही भुजा के दो अंत बिंदु को आसन्न शीर्ष कहते हैं बहुभुज में। तो इस तरह इसको मान लीजिए यहाँ पे हम बनाते हैं कोई और, जैसे ये है, ठीक है, ये बहुभुज है, तो इसका नाम देते हैं पी क्यू आर एस, ठीक है। तो पी क्यू क्या हो गया? पी क्यू एक भुजा है, तो पी क्यू दो आसन्न शीर्ष होगा, तो इसमें आसन्न शीर्ष हो गया पी क्यू, ठीक है। अगर और कोई इसमें देखिए आर एस भुजा में क्यू क्यू आर हो गया आसन्न शीर्ष, एस आर भुजा में एस आर हो गया, ठीक है। तो दो अंत बिंदुओं को क्या कहते हैं? आसन्न शीर्ष। तो किसी एक ही भुजा के दो अंत बिंदुओं को क्या कहते हैं? आसन्न शीर्ष। प्रश्न तीन, तो प्रश्न पहला का तीन में एक पंचभुज खींचना है और इनके सभी कोणों को लिख देना है। तो प्रश्न पहला का तीन, तो एक पंचभुज यानी पांच भुजा का, तो एक दो तीन, ये देखिए तीन भुजा हो गया, ठीक है, तीन, चार, चार भुजा और एक पांच। तो इसका नाम दे देंगे A B C D E. तो ये हो गया देखिए पंचभुज। यहाँ बी है, यहाँ पे सी है, यहाँ डी है, ई है, ए है। तो, तो प्रश्न तीन में एक पंचभुज खींचना है। तो देखिए स्केल से इसको खींच लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये है देखिए पंचभुज, ठीक है। इसको इस तरफ से अगर देखें तो क्या है ये पंचभुज, इसका नाम दे देते हैं तो A B C D E, ठीक है। तो पांच भुजा है इसका, A B B C C D D E और ए ई, पांच भुजा है। तो कह रहा है कि एक पंचभुज खींचिए और इन इनके सभी कोनों के नाम लिखिए। तो इनके कौन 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 है, कोण ए, देखिए इसके इनके कोण हैं, यहाँ पे लिख देते हैं कोण ए, कोण बी। देखिए एक कोण ये बन रहा है, एक कोण ये बन रहा है, एक कोण ये बन रहा है, यानी पांच कोण इसमें बन रहा है, A B C D E. तो कोण ए, कोण बी, कोण सी, कोण डी और कोण ई। तो कोण ए, कोण बी, कोण सी, कोण डी, कोण ई। तो इस तरह से पांचों कोणों पांचों कोण का नाम लिख देना है। प्रश्न चार, एक वृत्त खींचिए जिसका व्यास आठ सेंटीमीटर हो। तो प्रश्न चार, तो एक वृत्त खींचना है जिसका व्यास आठ सेंटीमीटर हो। तो आठ सेंटीमीटर, तो आठ सेंटीमीटर का पहले एक रेखाखंड खींच लेंगे। तो देखिए ये कितना है, आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर। तो मान लीजिए इसको ओ ले लेते हैं और इसको बी, तो ओ बी कितना है, आठ सेंटीमीटर का। अब आठ सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचना है, तो देखिए पहले इसको आप नाप लेंगे, परकाल से इसको नाप लेंगे इस तरह से, ठीक है। अब देखिए बायां छोर पे रखेंगे, बायां छोर पे रख करके एक वृत्त बना देंगे इस तरह से। देखिए ये आठ सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त है, जिसका त्रिज्या कितना है, आठ सेंटीमीटर। तो इस तरह इसको बनाना है। तो प्रश्न पाँच, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त खींचिए और वृत्त के आंतरिक भाग को छायांकित कीजिए। तो प्रश्न पाँच में तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त खींचना है। तो देखिए तीन सेंटीमीटर नाप लेंगे इससे स्केल में, ये हो गया तीन सेंटीमीटर, ठीक है। अब एक वृत्त बना देना है। तो ये हो गया तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त, ठीक है। अब कह रहा है कि आंतरिक भाग को छायांकित कीजिए, तो इसका जो आंतरिक भाग है उसको इस तरह से छायांकित कर देना। तो आंतरिक भाग मतलब अंदर का भाग, तो जित अंदर का भाग को इस तरह से छायांकित कर देना है।
तो इस तरह इसको बनाएंगे। तो प्रश्न दो का पहला, एक बिंदु से अधिक से अधिक कितने रेखाखंड गुजर सकते हैं? तो प्रश्न दो का पहला, एक बिंदु से अधिक से अधिक कितने रेखाखंड गुजर सकते हैं? तो अनंत। तो इसका उत्तर हो जाएगा अनंत। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? अनंत। यानी एक बिंदु से, देखिए एक बिंदु से अनंत रेखाएं खींची जा सकती है। देखिए इस तरह यहाँ पे मान लीजिए एक बिंदु है, ठीक है, तो इस तरह से, इस तरह से कहीं से भी देखिए, यानी अनंत रेखाएं खींची जा सकती है एक बिंदु से, ठीक है। तो प्रश्न दो का दो, एक घड़ी की घंटे वाली सुई एक घूर्णन के कितनी भिन्न घूम जाती है जब वह सात से दो तक पहुंचती है? तो प्रश्न दो का दो, तो घड़ी में क्या होता है? बारह विभाग, बारह विभाग बराबर एक घूर्णन, एक घूर्णन, ठीक है। यानी बारह विभाग होता है घड़ी में, तो बारह विभाग को एक घूर्णन कहते हैं, क्योंकि एक से लेकर बारह तक होता है, ठीक है। तो घंटा जो होता है एक से बारह तक होता है, तो उसी को बारह विभाग कहेंगे। तो बारह विभाग बराबर एक घूर्णन, तो एक विभाग बराबर कितना हो जाएगा? एक विभाग बराबर एक बटा बारह घूर्णन, ठीक है। एक विभाग बराबर एक बटा बारह हो जाएगा, क्योंकि बारह विभाग में एक घूर्णन होता है, तो एक घूर्णन जब होगा तो बारह, देखिए घंटे का सुई बारह, एक से लेकर बारह तक जाएगा तो उसको एक घूर्णन कहेंगे, ठीक है। तो बारह विभाग में एक घूर्णन, तो एक विभाग में एक बटा बारह घूर्णन हो जाएगा। यानी एक विभाग मतलब हुआ एक से दो तक जाना, दो से तीन तक जाना, ठीक है। जैसे पाँच से छः तक जाना, ग्यारह से बारह तक जाना, तो उसको एक विभाग कहेंगे। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि एक घंटे की घड़ी वाली सुई एक घूर्णन, एक घड़ी की घंटे वाली सुई एक घूर्णन के कितनी भिन्न घूम जाती है जब वह सात से दो तक पहुंचती है। तो सात से दो तक, तो देखिए मान लीजिए एक घड़ी है, ठीक है, तो बारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, इस तरह से होता है। तो कह रहा है कि सात से दो, तो देखिए सात से दो कितना हुआ, यहाँ से यहाँ तक देखिए सात से आठ एक, यहाँ से यहाँ दो, नौ से दस तीन, दस से ग्यारह चार, ग्यारह से बारह पाँच, बारह से एक छः और एक से दो सात, यानी सात विभाग हो रहा है, ठीक है। क्योंकि सात से दो तक जाने में देखिए एक एक घंटा में एक विभाग हो रहा है, बारह विभाग होता है कुल, तो सात से आठ में एक विभाग, उसी तरह दो तक गया सुई तो सात विभाग हुआ। तो एक विभाग में एक बटा बारह घूर्णन, तो सात विभाग में सात विभाग, सात विभाग बराबर सात गुना एक बटा बारह घूर्णन हो रहा है, तो बराबर कितना हो जाएगा, सात गुना एक सात, यानी सात बटा बारह। तो, तो एक घड़ी की घंटे वाली सुई एक घूर्णन के कितनी भिन्न घूम जाती है, तो कितनी भिन्न घूम रही है, सात बटा बारह, ठीक है। जब वह सात से दो तक पहुंचती है तो सात से दो तक पहुंचने में सात विभाग हो रहा है, ठीक है। और हम जानते हैं कि बारह विभाग में एक घूर्णन होता है, तो एक विभाग में एक बटा बारह, तो सात विभाग में सात गुना एक बटा बारह यानी सात बटा बारह भिन्न, इसका उत्तर होगा। प्रश्न तीन, एक घड़ी की सुई कहाँ रुक जाएगी जब वह यदि वह तीन से प्रारंभ करे और घड़ी की दिशा के विपरीत एक बटा चार घूर्णन करे। तो प्रश्न दो का तीन में कह रहा है कि एक घड़ी की सुई कहाँ रुक जाएगी यदि वह तीन से प्रारंभ करे और घड़ी की दिशा के विपरीत एक बटा चार घूर्णन करे। तो हम जानते हैं कि बारह विभाग में एक घूर्णन होता है, ठीक है। तो एक विभाग में एक बटा बारह घूर्णन, तो लिखेंगे यहाँ पे एक घूर्णन, एक घूर्णन बराबर बारह विभाग। एक घूर्णन में कितना होता है, बारह विभाग, यानी जब पूरा पूरा घड़ी घंटे की सुई घूमता है तो कितना विभाग होता है, बारह विभाग। देखिए एक से लेकर दो एक विभाग, उसी तरह करते करते बारह तक जाएगा तो बारह विभाग हो जाएगा। तो एक घूर्णन घूर्णन में बारह विभाग, तो कितना कह रहा है, एक बटा चार घूर्णन कह रहा है। तो देखिए एक बटा चार घूर्णन बराबर कितना हो जाएगा, बारह गुना एक बटा चार, यानी चार तिया बारह, तीन बार में कट जाएगा, तीन गुना एक तीन, तीन विभाग हो गया। तो एक बटा चार घूर्णन करे, ये प्रश्न में दिया हुआ है एक बटा चार, तो एक घूर्णन में बारह विभाग होता है, तो एक बटा चार घूर्णन में बारह गुना एक बटा चार कर देंगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, तीन विभाग। अब कह रहा है कि अब देखिए एक घड़ी बनाएंगे पहले, ठीक है। यहाँ बारह है, यहाँ एक है, यहाँ दो है, यहाँ तीन है, यहाँ चार है, यहाँ पाँच है, छः है, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ठीक है। तो कह रहा है कि घड़ी की सुई कहाँ रुक जाएगी यदि वह तीन से प्रारंभ करे। कहाँ है? तीन पे है, ठीक है। तीन से प्रारंभ करे और घड़ी की दिशा के विपरीत दिशा में, देखिए घड़ी इस तरफ से चलता है तो उसके विपरीत दिशा में यानी इस तरफ दिशा में एक बटा चार घूर्णन करे, तो एक बटा चार में तीन विभाग आया है, तो घड़ी के दिशा के विपरीत दिशा यानी इस तरफ घूमेगा, तो देखिए तीन विभाग, तो तीन विभाग यानी तीन से दो हो गया एक विभाग, उल्टा घूम रहा है, ठीक है। तीन से एक हो गया दो विभाग, और तीन से बारह यानी यहाँ पे आएगा कांटा, उल्टा घूम रहा है, तीन विभाग जा रहा है, तो एक विभाग हो गया दो, फिर तीन से दो गया तो एक विभाग, दो से एक गया तो दो विभाग, और एक से बारह गया तो तीन विभाग, यानी तीन विभाग। तो जब एक बटा चार घूर्णन करेगा तो तीन विभाग होगा, और विपरीत दिशा में घूम रहा है यानी घड़ी के विपरीत दिशा में, घड़ी जिस तरफ से चलता है उसके विपरीत दिशा में, तो कहाँ जाएगा? बारह पे, तो इसका उत्तर हो जाएगा, तो लिखेंगे अतः घड़ी की सुई, अतः घड़ी की सुई बारह पे रुक जाएगी। तो घड़ी की सुई कहाँ पे रुक जाएगी? बारह पे रुक जाएगी, क्योंकि तीन विभाग हो रहा है और घड़ी के विपरीत दिशा में, तो बारह आएगा। देखिए बारह से तीन, तीन विभाग हुआ तो उल्टा जा रहा है यानी तीन से बारह हो जाएगा, तो इसका उत्तर हो जाएगा बारह। प्रश्न चार, आप किस दिशा में देख रहे होंगे यदि आप प्रारंभ में पश्चिम की ओर देख रहे हों और घड़ी की दिशा में एक पूर्णांक तीन बटा चार घूर्णन करें? तो प्रश्न चार, तो आप किस दिशा में देख रहे होंगे? तो मान लीजिए यहाँ पे आप हैं, ठीक है, यदि आप प्रारंभ में पश्चिम की ओर देख रहे हैं तो इधर पश्चिम इधर हुआ, ठीक है, तो इधर देख रहे हैं आप पूरब, देखिए इधर हो गया पूरब, इधर क्या हुआ पूरब, इधर पश्चिम, ठीक है, इधर दक्षिण, इधर उत्तर, तो पूरब पश्चिम दक्षिण उत्तर।
तो प्रश्न चार, देखिए पहले हम दिशा बना देते हैं। तो ये हो गया पूरब, पूरब, पश्चिम, ठीक है, उत्तर, उत्तर, दक्षिण। तो पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, इस तरह से होता है, ठीक है, चारों दिशाएं। तो कह रहा है कि आप किस दिशा में देख रहे होंगे यदि आ, यदि आप प्रारंभ में पश्चिम की ओर देख रहे हैं, यानी हम किधर देख रहे हैं, पश्चिम की ओर, और घड़ी की दिशा में एक पूर्णांक तीन बटा चार घूर्णन करें। तो देखिए एक पूर्णांक तीन बटा चार घूर्णन, एक पूर्णांक तीन बटा चार घूर्णन बराबर कितना हो जाएगा, चार गुना एक चार, चार तीन सात, सात बटा चार घूर्णन पूर्णांक तोड़ने पे चार गुना एक चार, चार तीन सात, यानी सात बटा चार घूर्णन, ठीक है। अब यहाँ पे चार समकोण बन रहा है, देखिए यहाँ से यहाँ नब्बे डिग्री, इधर भी नब्बे डिग्री, यहाँ भी नब्बे डिग्री, यहाँ भी नब्बे डिग्री, चार समकोण बन रहा है। तो एक समकोण में देखिए सब नब्बे डिग्री पे कोण बना रहा है ये दिशा, तो चार समकोण बन रहा है, यानी चार बार नब्बे डिग्री बन रहा है, तो बराबर हो जाएगा सात बटा चार गुना चार समकोण गुना चार समकोण। तो चार समकोण बन रहा है इसलिए चार से गुना कर देंगे, तो चार से चार कट गया, यानी कितना हो गया सात समकोण, सात समकोण, ठीक है। तो सात समकोण, तो देखिए अभी हम यहाँ पे देख रहे हैं, इधर पश्चिम की ओर देख रहे थे, तो यहाँ से गए तो एक समकोण हुआ, इधर घूमे तो यहाँ दो समकोण, यहाँ तीन, फिर चार, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, तो देखिए सात समकोण आ गया, तो सात समकोण घूम जाना है, तो घड़ी घड़ी की दिशा में, तो घड़ी की दिशा इधर से होता है, देखिए इस तरफ से जाएंगे तो अभी हम यहाँ पे इधर देख रहे हैं, इधर खड़ा है, ठीक है, पश्चिम की ओर देख रहे हैं, पश्चिम इधर है, तो घड़ी की दिशा, तो देखिए एक समकोण अब इधर घूमेंगे, उत्तर की ओर देखेंगे तो एक समकोण, फिर पूरब की ओर देखेंगे तो दो समकोण, इधर से घूम रहे हैं घड़ी की दिशा में, ठीक है, यहाँ घूमेंगे तो तीन समकोण, फिर से यहाँ आएंगे तो चार, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, यानी दक्षिण इसका उत्तर होगा। देखिए सात समकोण आया है, ठीक है।
तो सात यानी एक हो गया, घड़ी की दिशा में घूमना है तो यानी पश्चिम से उत्तर एक समकोण हुआ तो एक, फिर दो, इधर देखेंगे तो दो समकोण पूरब की ओर, फिर तीन, फिर से यहाँ चार, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, सात समकोण आया है तो यानी इसका उत्तर हो जाएगा दक्षिण। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, तो लिखेंगे अतः घड़ी घड़ी की दिशा में एक पूर्णांक तीन बटा चार, एक पूर्णांक तीन बटा चार घूर्णन के बाद, एक पूर्णांक तीन बटा चार घूर्णन के बाद हम दक्षिण की ओर दक्षिण की ओर देख रहे होंगे, देख रहे होंगे। तो किधर देख रहे होंगे, दक्षिण की ओर। तो इसका उत्तर हो जाएगा दक्षिण की ओर, ठीक है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, दक्षिण की ओर। तो इस तरह इसको हल करना है। तो प्रश्न पांच, निम्नलिखित माप के कोण किस प्रकार के कोण है। तो प्रश्न पांच, तो ए में है अड़सठ डिग्री, तो कह रहा है कि ये जो कोण है किस प्रकार के कोण है। तो अड़सठ डिग्री नब्बे डिग्री से छोटा है, तो ये कौन सा कोण हुआ, न्यून कोण। तो लिख देंगे न्यून कोण, न्यून कोण अड़सठ डिग्री न्यून कोण है। बी एक सौ दस डिग्री, तो नब्बे डिग्री से ज़्यादा है, ठीक है, और एक सौ अस्सी से कम है, तो ये हो गया अधिक कोण। नब्बे डिग्री से ज़्यादा है, एक सौ अस्सी डिग्री से कम है, तो क्या हो गया अधिक कोण। सी में है सत्रह डिग्री, तो देखिए नब्बे डिग्री से छोटा है तो इसको न्यून कोण लिखेंगे। डी एक सौ उनासी डिग्री, एक सौ उनासी डिग्री, तो नब्बे डिग्री से ज़्यादा है और एक सौ अस्सी से कम है, तो ये हो गया अधिक कोण।
नब्बे डिग्री, तो नब्बे डिग्री को समकोण कहते हैं, तो ये हो गया समकोण। तो न्यून कोण, अधिक कोण, न्यून कोण, अधिक कोण और समकोण, इस तरह से लिख देंगे इसको। प्रश्न तीन का पहला, कोण के विचार से त्रिभुजों के कितने भेद होते हैं? तो प्रश्न तीन का पहला, तो कोण के विचार से त्रिभुज के, तो लिखेंगे कोण के विचार से, कोण के विचार से त्रिभुजों के त्रिभुजों के तीन भेद होते हैं। तो प्रश्न में था कि कोण के विचार से त्रिभुजों के कितने भेद होते हैं, तो कोण के विचार से त्रिभुजों के तीन भेद होते हैं, जो कि है समकोण त्रिभुज। पहला क्या है? तो पहला में समकोण, समकोण त्रिभुज, दूसरा न्यूनकोण त्रिभुज और तीसरा कौन है? अधिक कोण। तो कोण के विचार से त्रिभुजों के तीन भेद होते हैं, समकोण त्रिभुज, न्यूनकोण त्रिभुज और अधिक कोण त्रिभुज। तो समकोण त्रिभुज में जिस त्रिभुज का एक कोण समकोण होता है उसको क्या कहते हैं? समकोण त्रिभुज। और न्यूनकोण त्रिभुज हो गया जिस त्रिभुज में तीनों कोण न्यूनकोण होते हैं, ठीक है, यानी नब्बे डिग्री से कम। और अधिक कोण त्रिभुज जिस त्रिभुज का एक कोण अधिक कोण हो, ठीक है, उसको क्या कहते हैं? अधिक कोण त्रिभुज। प्रश्न तीन का दो, विषमबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? तो प्रश्न तीन, विषम तो इसमें देखिए विषमबाहु त्रिभुज में हम लिख देंगे जिस त्रिभुज की किसी एक भुजा की लंबाई किसी दूसरी भुजा की लंबाई के बराबर ना हो उसे विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। तो ये देखिए यहाँ से ये परिभाषा हम लिख देंगे, विषमबाहु त्रिभुज पूछ रहा है तो जिस त्रिभुज की, इसको आप लोग लिख लीजिए, जिस त्रिभुज की किसी एक भुजा की लंबाई किसी दूसरी भुजा की लंबाई के बराबर ना हो उसे विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। यानी इसमें देखिए सब जितना भी तीन भुजा है विषमबाहु त्रिभुज में तीनों अलग अलग लंबाई का है, ठीक है। तो प्रश्न रिक्त स्थानों को भरिए। यदि किसी चतुर्भुज की सभी भुजाओं की लंबाई बराबर हो और उसके विकर्ण असमान हो तो उसे एक, तो क्या कह रहा है, यदि किसी चतुर्भुज की सभी भुजाओं की लंबाई बराबर हो और उसके विकर्ण असमान हो तो उसे एक क्या कहते हैं, समचतुर्भुज। तो यहाँ पे क्या भर देंगे, तो देखिए यहाँ पे भर देंगे, यानी तीसरा, देखिए हम इस तरह से यहाँ पे भर देते हैं, यहाँ पे जगह नहीं है तो यहाँ पे लिख देते हैं समचतुर्भुज। तो यदि किसी चतुर्भुज की किस की सभी भुजाओं की लंबाई बराबर हो और उसके विकर्ण असमान हो तो उसे एक समचतुर्भुज कहा जाता है। तो यहाँ पे क्या भरना है, समचतुर्भुज। तो आप लोग कॉपी में रिक्त स्थान में क्या भरिएगा, समचतुर्भुज। एक वर्ग पिरामिड का, तो एक वर्ग पिरामिड का पांच शीर्ष पांच फलक होता है। क्या होता है, एक वर्ग पिरामिड का पांच शीर्ष पांच फलक होता है, ठीक है। एक प्रिज्म का छह शीर्ष, एक प्रिज्म का छह शीर्ष और नौ किनारे होता है, ठीक है। एक प्रिज्म का छह शीर्ष और नौ किनारे होता है। प्रश्न चार का पहला, एक समबाहु त्रिभुज में तीन सममिति की रेखाएं होती हैं, तो यहाँ पे तीन भरेंगे। एक अर्धवृत्त में एक सममिति की रेखा होती है, तो यहाँ पे एक भर देंगे, ठीक है। प्रश्न तीन, एक समचतुर्भुज के दोनों विकर्ण में प्रत्येक एक, तो एक समचतुर्भुज के दोनों विकर्ण में प्रत्येक एक, तो यहाँ पे क्या भरेंगे, यहाँ पे भरेंगे सममिति।
तो एक समचतुर्भुज के दोनों विकर्ण में प्रत्येक एक सममिति की रेखा है, तो यहाँ पे क्या भर देंगे, रेखा, ठीक है। यहाँ पे क्या भरेंगे, सममिति की, यहाँ पे भरेंगे रेखा। एक वर्ग में, तो एक वर्ग में चार सममिति की रेखाएं होती हैं, एक वर्ग में चार सममिति की रेखाएं होती हैं। एक वृत्त में असंख्य, तो यहाँ पे क्या भर देंगे, देखिए इसमें भरेंगे असंख्य, असंख्य, ठीक है, यानी एक वृत्त में असंख्य सममिति की रेखाएं होती हैं। तो खाली स्थान में देखिए यहाँ पे जगह कम था तो हम इधर लिख दिए हैं असंख्य। तो प्रश्न पाँच का एक, कंपास की सहायता से तीस डिग्री का एक कोण की रचना कीजिए। दूसरा, कंपास की सहायता से 135 डिग्री का एक कोण की रचना कीजिए। तो देखिए, तो इसमें देखिए बना के हम बताया बता दिए हैं। तो प्रश्न प्रश्नमाला तेरह बी का क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए तीस डिग्री है, 135 डिग्री, ठीक है। तो आप प्रश्नमाला तेरह बी में जा कर के ये कोण कैसे बना हुआ है उसको देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए तीसरा, एक रेखाखंड ए बी बराबर छः दशमलव पाँच सेंटीमीटर लीजिए। यदि ए बी पर डी बिंदु इस प्रकार हो कि ए डी बराबर चार सेंटीमीटर हो तो ए बी के डी बिंदु पर एक लंब खींचिए। तो ये जो प्रश्न है देखिए तीसरा, पाँच का तीसरा, ये बिल्कुल इसी के जैसा है। देखिए प्रश्नमाला तेरह बी का प्रश्न तीन हम बना दिए हैं, बिल्कुल इसी जैसा है। बस यहाँ पे देखिए रेखाखंड ए बी आठ सेंटीमीटर लेना है और यहाँ पे ए बी छः दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। और ए डी बराबर तीन और यहाँ पे ए डी बराबर चार लेना है, ठीक है। और ए बी के डी बिंदु पर लंब खींचिए, यहाँ भी ए बी के डी बिंदु पर लंब खींचिए। तो इस इसको आप देख लीजिए और बस ए बी यहाँ पे साढ़े छः सेंटीमीटर ले लीजिए, ठीक है, और ए डी चार, बाकी सब इसी के जैसा बनेगा, ठीक है। जैसे प्रश्न तीन हम प्रश्नमाला तेरह बी में जाकर के आप देख लीजिए इसको। प्रश्न चार, आठ दशमलव छः सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचकर उसे एक लंब समद्विखंडक के द्वारा समद्विभाजित कीजिए। तो ये जो प्रश्न है बिल्कुल इसी के जैसा बनेगा। देखिए प्रश्न सात में था जो सात दशमलव सात सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचकर उसे एक लंब समद्विखंडक के द्वारा समद्विभाजित समद्विभाजित कीजिए। तो आप प्रश्न माला तेरह ए का प्रश्न सात जिस तरह से बनेगा उसी तरह से देखिए ये प्रश्न बनेगा। बस यहाँ पे रेखाखंड कितना लेना, आठ दशमलव छः सेंटीमीटर, ठीक है। और इसमें इसमें हम बताए हैं सात दशमलव सात सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचकर। तो आप आठ दशमलव छः सेंटीमीटर का रेखाखंड लेकर के बस इसी तरह इसको बना दीजिए, जिस तरह से प्रश्न सात हल हुआ है प्रश्नमाला तेरह ए में, ठीक है। प्रश्न पाँच, पाँच सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचिए और एक बिंदु P लीजिए जो ए बी पर ना हो, P से होकर ए बी पर एक लंब खींचिए। ये जो प्रश्न है पाँच, पाँच सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचिए और एक बिंदु P लीजिए जो ए बी पर ना हो, P से होकर ए बी पर एक लंब खींचिए। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह बनेगा प्रश्न आठ के जैसा, ठीक है। प्रश्नमाला तेरह ए में प्रश्न आठ, एक रेखाखंड ए बी खींचिए और एक बिंदु P लीजिए जो ए बी पर ना हो, P से होकर ए बी पर एक लंब खींचिए। तो आप इसको देख लीजिए बिल्कुल इसी तरह बनेगा, ठीक है। तो तो बस यहाँ पे क्या करना है, पाँच सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींच लेना है, ठीक है। और एक बिंदु P कहीं भी ले लेना है, ऊपर या नीचे, जो ए बी पर ना हो, बस ए बी पर नहीं होना चाहिए, और P से होकर ए बी पर एक लंब खींचिए। तो पाँच सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचना है और यहाँ पे देखिए बस एक रेखाखंड ए बी खींच देना है, यानी बिना यहाँ पे कोई लंबाई नहीं दिया है, तो बस पाँच सेंटीमीटर लंबाई यानी स्केल से नाप करके ए बी एक रेखाखंड खींच लेंगे और बिल्कुल इसी तरह बनाएंगे जैसे प्रश्न आठ हल हुआ है प्रश्नमाला तेरह ए में। तो आप प्रश्नमाला तेरह ए का प्रश्न आठ देख सकते हैं और बस ए बी को ले लेना है कितना, पाँच सेंटीमीटर, ए बी का ए बी को पाँच सेंटीमीटर ले लेना है, ठीक है, और बाकी सब उसी के जैसा हल कर देना है।